चुनाव से पूर्व राज्य सरकार ने कई अहम योजनाओं का ऐलान किया है। अब सारा प्रशासन इन योजनाओं के सफल क्रियान्वयन को लेकर अग्रसर है। लाडली बहना के साथ ही युवाओं के लिए मुख्यमंत्री युवा कार्य प्रशिक्षण योजना शुरू की गई है। लाडली बहना की तर्ज पर इस योजना को लाडला भाऊ योजना कहकर संबोधित किया जा रहा है। एक और जहां इस योजना को सफल बनाने के लिए सारा प्रशासन जुटा हुआ है, तो वहीं दूसरी ओर प्राइवेट सेक्टर की इस योजना की कोई खास दिलचस्पी दिखाई नहीं दे रही है।
मुख्यमंत्री युवा कार्य प्रशिक्षण योजना को लेकर सरकार के माध्यम से व्यापक जनजागृति की जा रही है। नागपुर स्थित जिला कौशल्य विकास विभाग कार्यालय द्वारा युवाओं को इस योजना का लाभ दिए जाने का काम शुरू किया गया है। करीब 2000 युवाओं के प्रशिक्षण की शुरुआत सरकारी कार्यालयों में जल्द होने वाली है, लेकिन अब तक इस योजना के जितने आवेदन आ चुके हैं उतने युवाओं को प्रशिक्षण की व्यवस्था करने के लिए सरकार को निजी क्षेत्र के साथ की आवश्यकता है, जो मिलती दिखाई नहीं दे रही है।
तर आपण इथे प्रायव्हेट सेक्टरला सुद्धा आव्हान केलेलं आहे. विविध जितकेही असोसिएशन्स होते त्या असोसिएशनला सुद्धा आव्हान केलेलं आहे. प्रतिसाद थोडासा कमी आहे, बिलकुलच नाही असं नाही म्हणणार, पण कमी प्रमाणात आहे. तर या माध्यमातून मी सर्व जे प्रायव्हेट एम्प्लॉयर्स आहे, मग ते मॅन्युफॅक्चरिंगमध्ये असो किंवा सर्व्हिस सेक्टरमध्ये असो, त्यांनी इथे मुख्यमंत्री युवा कार्य प्रशिक्षणार्थींना प्रशिक्षण देण्यासाठी पुढे यावं असं मी या माध्यमातून आवाहन करेल. सर, खूप सिंपल क्रायटेरिया ठेवलेलं आहे आपण. उद्योग आधार, उद्यम और एम एस एम ई अंतर्गत त्यांची नोंदणी असावी, ती तीन वर्षापूर्वीची आस्थापना असावी आणि जितके कर्मचारी तिथे कार्यरत आहे त्यांचं प्रोव्हिडंट फंड और ई एस आय सी त्यांनी पेड केलेलं असावं. इन केस मॅन्युफॅक्चरिंग सेक्टर असेल आणि त्यांच्याकडे पन्नास लोक पी एफ पेड करत असेल तर पन्नासच्या कम्पॅरिझनमध्ये ते टेन पर्सेंट म्हणजे फाईव्ह मुख्यमंत्री युवा कार्य प्रशिक्षणार्थी ते हायर करू शकतात इथे. तसंच जर सर्व्हिस सेक्टर असेल, पन्नास लोक काम करत असेल तर ते दहा प्रशिक्षणार्थी निश्चितचपणे इथे हायर करू शकते.
अकेले नागपुर में ही अब तक बीस हजार से अधिक युवाओं के आवेदन आ चुके हैं। इस योजना के लिए कुछ खास नियम बनाए गए हैं। इसके लाभार्थी युवाओं को सरकार की ओर से मानधन भी दिया जाने वाला है। योजना में चयनित युवाओं को निजी क्षेत्र वो कंपनियां इन नियमों के तहत तय संख्या में अपने यहाँ युवाओं को प्रशिक्षण के लिए रख सकते हैं।
हो सर, अजूनही सुरू आहे. आपण पहिल्या टप्प्यात आपण सर्व शासकीय ज्या आस्थापना होता त्या आस्थापनामध्ये आपण हा प्रशिक्षणाचं सुरू केलेलं आहे. त्याचप्रकारे या महिन्यात आपण आता खाजगीकडेही वळतोय. खाजगीमधूनही प्रतिसाद सद्यस्थितीत भेटणं चालू आहे आणि ही योजना सद्य स्थितीत तरी चालू आहे, बंद काही करण्यात आलेली नाही आहे. एक तर मॅन्युफॅक्चरिंग युनिट आणि दुसरं सर्व्हिस इंडस्ट्री. तर मॅन्युफॅक्चरिंग युनिटमध्ये आपण टेन पर्सेंट याप्रमाणे एखादी आस्थापना एनरोल करू शकतात मुख्यमंत्री युवा कार्य प्रशिक्षण योजनेमध्ये. आणि जर सर्व्हिस इंडस्ट्री असेल तर त्यांना ट्वेंटी पर्सेंट ऑफ त्यांच्या कार्यरत पदं जे असतील त्यामध्ये प्रशिक्षणार्थी एनरोल करू शकतात.
लाडली बहना के बाद राज्य सरकार का जिस योजना पर सबसे ज्यादा ध्यान है वो मुख्यमंत्री युवा कार्य प्रशिक्षण योजना है। ये योजना अब भी शुरू है और बड़ी संख्या में युवा इसमें अपना रजिस्ट्रेशन करवा रहे हैं। ये योजना शिक्षा लेने के बाद नौकरी शुरू करने के लिए हासिल की जाने वाली ट्रेनिंग के लिहाज से अहम है।